हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग यह हमारी चैनल मिक्स डिटेल्स इन हिंडी और आज हम बात करेंगे कि कि आप भाई सच्वें गंगा नदी में नाने से हमारे सारे पाप दुल जाएंगे या नहीं कुछ लोग इस पर बहुत कम भरोसा करते हैं और कुछ लोग ज्यादा करते हैं आज हम इसी टोपिक पर एक बात करेंगे अगर आप पूरा वीडियो देखे तो ही आपको यह बात समझ में आएंगे तो प्लेज अमारी बात सुनियाएं और यह वीडियो को अंध तक देखिए देखिए दोस्तों अगर आप कोई भी कारिय करते हैं तो उसमें आपकी श्रद्धा होनी आवश्यक्ति एक बार देवी पारवती ने महादेव से कहा कि है महादेव है परमात्मा जो भी इस गंगा नदी में नाता है उसके पाप क्या दुल जाते है या नहीं तब महादेव ने कहा जी हा लेकिन श्रद्धा आवश्यक है तब देवी पारवती ने कहा कि वो केसे तब महादेव ने कहा अब तुम पूरे दिन देखो में स्रिष्टी पे गंगा नदी के तड़ पर चाता ह। अब महादेव की कहनी के मुझब, महादेव स्रिष्टी पे अगुरियों का रुप धारन करके आये। तब महादेव ने देखा, वह गंगा नदी के किनारे एक गड़ा बनाकर उसमें बैठके। तब एक व्यक्ति आया, उसने कहा, अरे ओ बाबा, आप क्यों यहां बैठे हो। तब व्यक्ति ने कहा, मैं गंगा नदी में ना आने तो आये हो, लेकिन सारे पाप दूल गए, वो मैं नहीं कह सकता। यही सोच सोच कर वह व्यक्ति वहां से चला गया। अब बाजकुन ऐसे बनी, सुबह से लेके शाम आये, लेकिन कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं आया, और सभी उस भक्त के दरा, और व्यक्ति के दरा, जो भी हो, वो व्यक्ति के दरा चले गये। रात के श्याम बजे श्याम होने पर एक व्यक्ति आया वो गंगा नदी के किनारे ना कर बाहर निकला उसने कहा कि अरे ओ बाबा आप बाहर आजाओ तब शिव ने कहा लेकिन मैं बाहर तो आजाओंगा लेकिन तुमारे सारे पाब दूले ओने चाहिए, तब उस व्यक्ति ने कहा, जी हाँ, मेरे सारे पाप दूले होए है, मैंने कोई भी ऐसा पाप नहीं जो मेंने नहीं किया, लेकिन मैं इस पवित्र गंगानदी में नहाया हूँ, इसलिए मेरे सारे पाप दूल गए हो गए ये आवश्यक में कह सकता अपना हाथ उस बाबा के नाम पे दिया और शिव जी उस गड़े से बाहर आ निकले तो दोस्तो इस कथा से हमको पता चलजा है कि कोई भी कारिया करो श्रद्धा से करो अगर आप भी गंगानदी में नाने जा रहे हो तो इस इस रद्धा रखो कि भाई मेरे पाफ दूल ही जाएंगे वर तो प्लीस दोस्तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब केजए मैं आपके लिए ऐसे ही मिक्स वीडियो ले आऊँगा जो कि आपको यूनिक लगे और आपको फाइदा कारक लगे तो गुडबाई गुडबाई टेके